फिर कुछ पैटर्न है जिसे हमें प्रिंट करना है, तो इस बार क्या है कि ये रिवर्स ऑर्डर में है। तो यहाँ पे हमें एक सिमिलर इसी तरीके के तीन पैटर्न है, जो बस हमें ये देखना है कि पैटर्न कैसा, क्या प्रिंट करना है, ये हमेशा मैं बोल रहा हूँ वो हम बाद में डिसाइड करेंगे। तो हमारा पैटर्न क्या है कि यहाँ पे जब फर्स्ट जो है, हम्म, यहाँ पे फर्स्ट टाइम जो है कि कितनी बार चल रहा है जो लूप है वो फाइव टाइम्स चल रहा है, then four times, then three two one, four three two one. मतलब ये जो है पैटर्न हमारा सबसे पहले इस तरीके से चल रहा है। तो हम इसमें क्या कर सकते हैं कि जो या तो हम ये कर सकते हैं कि आई जो हम फाइव से ही स्टार्ट कर दें और उसके बाद आई जो है ये फाइव टाइम्स, मतलब फाइव से हमने स्टार्ट किया यानी फाइव हमारा वैल्यू है यहाँ, और जे को जो है वन टू फाइव हम यूज़ कर दें, ये भी कर सकते हैं हम। या फिर हम ये कर सकते हैं कि यहाँ पे आई हमने फाइव से ही स्टार्ट किया, लेकिन जे हम क्या कर सकते हैं कि आई आई हमारा कितना है फाइव, तो फाइव से हम स्टार्ट करके वन तक चले जाएं, जैसे फाइव फोर थ्री टू, यहाँ से अगर हमारा आई क्या है फाइव है और हम स्टार्ट कर दें five five four three two one, ख़त्म। यहाँ पे फोर है तो हमारा ये क्या हो जाएगा फोर थ्री टू वन, क्योंकि आई हमारा जो वैल्यू है उस वक्त कितना हो जाएगा चार हो जाएगा। उसी तरीके से यहाँ पे आई हमारा थ्री है तो ये क्या हो सकता है थ्री टू वन, यहाँ पे आई हमारा यहाँ पे वन है नहीं टू है तो टू वन, और आई हमारा वन है तो वन। तो यहाँ पे बस एक बार आप ध्यान से देखो, यहाँ पे आई हमने ये कर दिया फाइव से लेके तो फाइव, यानी कि हमने स्टार ये तो प्रिंट करना ईजी है। अब यहाँ पे आई फाइव है तो फाइव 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 फाइव, तो यहाँ पे हमें लूप जो चलाने हैं तो वो क्या है कि शुरुआत में हमने आई फाइव रखा और उसके बाद जो जे है, जे को हमने क्या किया कि आई का जो वैल्यू है वहीं से स्टार्ट कर दिया। जैसे यहाँ पे फाइव है तो फाइव से स्टार्ट किया और वन तक चले गए। हमारा मेन मोटिव क्या है कि जे हम अप टू वन गए, आई का वैल्यू कुछ भी रहे, तो यानी कि फाइव है तो हम कहाँ गए five four three two one print हो गया। फिर उस तरह से आई का हमारा वैल्यू फोर है तो फोर थ्री टू वन ऐसे गए, थ्री है तो थ्री टू वन ये प्रिंट हो गया। अब इसी तरीके से हम जा रहे हैं, लेकिन यहाँ पे हमारा आई फाइव है तो वहाँ पे हमने क्या किया आई प्रिंट कर दिया तो five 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 four four four. अब यहाँ पे अगर हमने जे प्रिंट कर दिया तो वो क्या हो जाएगा, वैल्यू जे का कैसे चेंज हो रहा है, फाइव से स्टार्ट कर रहा है और वन तक जा रहा है, फाइव फोर थ्री टू one. तो बस सिंपली ओके, इसमें मैंने इधर तो बता रहा था लेकिन उधर नहीं दिख रहा था। यहाँ पे मैं क्या बता रहा था कि जैसे यहाँ पे फाइव है तो फाइव हो गया, तो अगर यहाँ पे हमने क्या लिया जे ले लिया, यहाँ पे आई फाइव है और जे कहाँ से स्टार्ट हो रहा है फाइव, तो five four three two one, यहाँ पे four three two one, three two one, यहाँ पे टू वन और यहाँ पे वन, तो ये सेम ये प्रिंट हो रहा है। तो इसके लिए हम सिंपली लिख सकते हैं for I is equal to हमारा five, then I is greater than equal to one और आई माइनस माइनस। तो ये क्या हो गया कि हमारा फाइव से स्टार्ट करेगा और वन तक जाएगा। अब हम क्या कर सकते हैं, ये for j is equal to, मैंने यहाँ से स्टार्ट कहाँ से कर रहे हैं, जो ये वैल्यू है यानी यानी कि क्या आई, आई से ही हमने यहाँ पे स्टार्ट किया और वन तक जाएंगे, तो j greater than equal to one, clear. और यहाँ पे डाउन मतलब हम हमारा वैल्यू डिक्रीज हो रहा है तो जे माइनस माइनस, और यहाँ पे हमने क्या कर दिया प्रिंट एफ, और यहाँ पे हमने ये हो गया एक न्यू लाइन के लिए प्रिंट एफ स्लैश एन, और यहाँ पे हमने क्लोज कर दिया। तो ये हमारा हो गया। तो अब अगर हमने स्टार प्रिंट कर दिया प्रिंट में तो ये प्रिंट हो गया, अगर आई प्रिंट कर दिया तो ये प्रिंट हो जाएगा, और जे प्रिंट कर दिया तो ये प्रिंट हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा प्रोग्राम डन। तो ये जो है वैल्यू जो यहाँ पे मैंने किया, आप जो ये वैल्यू सेम रख के कहीं यहाँ से आई स्टार्ट करके कभी यहाँ पे I put करो, आप कहीं यहाँ पे जे कर दो, फिर कभी यहाँ पे वन कर दो, कभी यहाँ पे फाइव कर दो, ऐसे करके आप डिफरेंट पैटर्न प्रिंट कर सकते हो और ख़ुद से एनालाइज कर सकते हो कि क्या क्या वैल्यूज़ उसके आउटपुट आ रहे हैं। बस एक ही ध्यान रहे कि जो लूप जो है कंडीशन, या तो अगर अप जा रहे हो आप तो यानी कि प्लस प्लस होना चाहिए, और अप जा रहे हो तो कंडीशन मैच करनी चाहिए। अगर कंडीशन कभी मैच नहीं हुई तो इनफाइनाइट लूप हो जाएगा और उस वक्त आपका प्रोग्राम चलता जाएगा क्योंकि कंडीशन उसे हमेशा ट्रू मिलेगा। तो अगर इनकेस कभी ऐसा होता है तो आप कंट्रोल सी से प्रोग्राम को आप क्लोज कर सकते हो। हम्म, हो गया इसका डन।